हाय दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Raj Lecture में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम अपने आगे के जो फॉर्मूले हैं उनको प्रूव करने वाले हैं। तो हमारे आज के जो फॉर्मूले हैं वो हैं टू ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जन, यानी हम जो टू ए एंगल वाले जो फॉर्मूले होते हैं उनको प्रूव करेंगे। तो आज का हमारा जो पहला फॉर्मूला है वो है, पहला फॉर्मूला हमारा है two sine inverse x equal sine inverse bracket में two x root one minus x square. तो ये हमारा है जो आज का पहला जो हमारा फॉर्मूला है जिसको हम प्रूव करने वाले हैं। तो इसके लिए सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, साइन इनवर्स मान लेंगे, माना कि माना कि sine inverse x equal a. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से x का मान निकालेंगे और x का मान निकालने के लिए हम साइन इनवर्स को आर एच एस में भेजेंगे। तो आप लोग जानते हैं कि हम जब R H sine inverse x को साइन इनवर्स को आर एच एस में भेजेंगे तो हमारा हो जाएगा x बराबर साइन ए। हम इसको ये हो जाएगा हमारा x बराबर साइन ए। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक हमने जो इलेवेंथ क्लास में एक सूत्र पढ़ा है कि साइन टू ए बराबर होता है two sine A cos A. तो हमारे इस फॉर्मूले में जो है साइन ए के साथ साथ हमें कॉज ए, कॉज ए के मान की भी जरूरत होगी। तो कॉज ए के मान के लिए हम क्या करेंगे कि हम साइन ए के पदों, साइन ए के माध्यम से हम कॉज ए कैसे निकालेंगे, इसका हमने एक सूत्र पढ़ा है। हमने पढ़ा है कि साइन स्क्वायर ए बराबर होता है one minus cos square A होता, और एक होता है cos square A is equal one minus sine square A. तो ये हमारा जो फॉर्मूला होता है जो हमने इलेवेंथ क्लास में और हाई स्कूल में पढ़ा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, कॉज ए का मान निकालने के लिए दोनों पक्षों का वर्गमूल कर लेंगे, तो हो जाएगा हमारा cos A equal root one minus sine square A. और यहाँ पर हमें आप देख लोगे कि यहाँ पर हमें जो साइन ए की वैल्यू है वो हमें ज्ञात है, क्या है एक्स। तो हम इस साइन ए की जगह क्या रख देंगे, एक्स। तो हमारा हो जाएगा cos A equal root one minus क्या हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारी जो साइन ए की वैल्यू है और जो हमारी कॉज ए की वैल्यू है वो हमने यहाँ से निकाल ली। अब क्या करेंगे हम, जो इलेवेंथ क्लास में हमने एक सूत्र पढ़ा है साइन, साइन टू ए बराबर होता है two sine A cos A, तो हम उसका प्रयोग कर लेंगे और हम इसको सिद्ध कर देंगे। तो चलिए लिखते हैं, we know that वी नो दैट, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, साइन टू ए इक्वल होता है two sine A into cos A. अब इसमें क्या है, जो जो वैल्यू हमें पता है हम सारी इसमें पुट कर देंगे। तो हमें क्या सबसे पहले क्या पता है, साइन, साइन टू ए का एल ए की वैल्यू हमने क्या मानी थी, साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ पर पुट करेंगे तो हो जाएगा हमारा साइन इनवर्स एक्स, और यहाँ पर इक्वल लगा तो इक्वल, यहाँ पर टू है तो टू। साइन ए की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, एक्स, तो यहाँ से हम एक्स पुट कर देंगे इंटू कॉज ए की वैल्यू हमने निकाली थी root one minus x square, तो यहाँ से हम लिख देंगे root one minus x square. तो यहाँ पर हमारा क्या है जो आ गया, क्या आ गया, इसको हम अंदर लिखते हैं साइन ब्रैकेट में टू साइन इनवर्स एक्स बराबर two x into root one minus x square. लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए two sine inverse x equal sine inverse bracket में two x root one minus x square. आप देख रहे होंगे जो हमारा इतना एरिया है जी आ गया, लेकिन हमें क्या चाहिए, साइन इनवर्स एक्स चाहिए यहाँ पर आर एच एस में। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा एल एच में, एल एच एस में साइन इनवर्स, साइन, साइन है उसको हम क्या करेंगे, आर एच एस में भेजकर इसमें परिवर्तित कर देंगे आ, आ, साइन इनवर्स एक्स, एक्स में। तो हो जाएगा हमारा, निकल के आएगा, इसको हम आर एच एस में भेज रहे तो हो जाएगा हमारा two sine inverse x equal हो जाएगा हमारा साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x root two x root two x into root one minus x square. तो आप लोग देख रहे हैं जो हमारा फॉर्मूला है वो यहाँ पर निकल के आ जाता है कि क्या है हमारा formula, two sine inverse x बराबर होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x into root one minus x square. ये हमारा जो टू ए एंगल, टू ए एंगल फॉर्मूले जो कन्वर्जन के जो फॉर्मूले है उसका ये पहला सूत्र होता है टू साइन इनवर्स एक्स बराबर साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x into root one minus x square. तो इसको हम एक बार फिर से देखते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले हमने किया माना कि मान लिया क्या साइन इनवर्स एक्स को हमने मान लिया ए, तो यहाँ से हमने एक्स का मान निकालने के लिए क्या कर दिया, साइन इनवर्स को आर एच एस में भेज दिया। तो आर एच एस में भेज दिया तो हमारा निकल के आ गया एक्स बराबर आ गया हमारा साइन ए। तो यहाँ से हमने साइन ए, चूँकि हमें, चूँकि हमें इस फॉर्मूले का प्रयोग करने के लिए कॉज ए की भी जरूरत है, तो यहाँ से हमने क्या लगाया, कॉज स्क्वायर ए बराबर one minus sine square A, और दोनों पक्षों का वर्गमूल कर लिया। तो हमारे यहाँ से आया कॉज ए बराबर आ गया root one minus sine square A, और फिर हमने साइन स्क्वायर ए की वे-, साइन स्क्वायर, साइन ए की वैल्यू हमें पता है एक्स, तो हमने यहाँ साइन ए की जगह क्या रख दी एक्स, तो हमारा हो गया कॉज ए बराबर root one minus x square. अब हमने क्या है, जो हमने 11th class में सू-, सूत्र पढ़ा है उसको हमने रख दिया, क्या रख दिया, साइन टू ए बराबर two sine A into cos A, और यहाँ पर जो हमें जो जो वैल्यू पुट, जो जो वैल्यू हमें पता थी सबको हमने इसमें पुट कर दिया। तो हमारा निकल कर आया यहाँ से Sine into two sine inverse x बराबर आ गया two x into root one minus x हुआ। फिर हमने क्या किया, इस साइन को आर एच एस में भेज दिया, जो हो गया साइन इनवर्स में परिवर्तित। फिर हमने फिर जैसे ही हमने इसको आर एच एस में भेजा तो हमारा क्या सूत्र निकल गया, हमारा सूत्र निकल के आ गया टू साइन इनवर्स एक्स बराबर आ गया साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x into root one minus x square. तो ऐसे ही हमें सभी सभी फॉर्मूलों को जो है प्रूव करना है। तो हमारा जो अगला फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार है, चलिए देखते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारे जो टू ए एंगल फॉर्मूले में जो हमारा दूसरा फॉर्मूला है वो है, दूसरा हमारा फॉर्मूला है two cos inverse x equal cos inverse bracket में two x square minus one. ये हमारा जो अगला फॉर्मूला है टू एंगल में वो ये है। तो इसको हम सिद्ध करेंगे। तो सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम मान लेंगे, माना कि माना कि कॉज इनवर्स एक्स बराबर ए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, x का मान निकालने के लिए कॉज इनवर्स को आर एच एस में भेजेंगे, तो हमारा आ जाएगा x बराबर कॉज ए। यहाँ से हमारा कॉज ए आ गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारा 11th class का जो सूत्र है क्या है, हम जानते हैं कि कॉज टू ए बराबर होता है two cos square A, two cos square A minus one. तो हम इसमें उस फार्मूला का प्रयोग करके इस जो इसकी वैल्यू हम निकाल लेंगे। तो चलिए इसमें हम लिखते हैं, हम क्या जानते हैं, वी नो दैट, तो वी नो दैट हम जानते हैं कि क्या होता है formula, cos two A equal होता है, होता है हमारा cos two cos square A minus one. ये हमारा फॉर्मूला होता है जो हमने 11th class में पढ़ा है। तो इस फॉर्मूले में जो जो वैल्यू हमें पता है हम सभी को पुट कर देंगे। तो हमें देखिए हम करते हैं, तो कॉज हमारा ये आता है ब्रैकेट में टू ए की वैल्यू हम माना था, हमने क्या माना था कॉज इनवर्स एक्स, तो यहाँ लिख देंगे cos inverse x equal to, हमें ये ऐसे ही लिखना है कॉज ए की वैल्यू हमें पता है एक्स, तो कॉज स्क्वायर की कॉज स्क्वायर ए की जगह क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, तो यहाँ से आ गया हमारा two x square minus one है तो वन लिख देते हैं। अब हम क्या करेंगे, हमें इसको इस जैसा बनाने के लिए इस कॉस को क्या करना पड़ेगा, आर एच एस में भेजना पड़ेगा। तो भेजते हैं तो हो जाएगा हमारा two cos inverse x equal हो जाएगा हमारा कॉज इनवर्स ब्रैकेट में two x square minus one. आप देख रहे होंगे कि हमारा जो फॉर्मूला है वो यहाँ से निकल कर आ गया।
हमारा फॉर्मूला निकल कर आया टू कॉज इनवर्स एक्स बराबर कॉज इनवर्स ब्रैकेट में two x square minus one. बस हमें इस फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले को सिद्ध करने के लिए केवल एक बात को ध्यान देने की ज़रूरत है कि हमें इसमें किस सूत्र का पर कॉस टू के वैसे दो तीन सूत्र होते हैं, एक होता है cos square A minus sine square A, एक होता है one minus two sine square A, और एक यही होता है two cos square A minus one, और एक और होता है one minus tan square A upon one plus tan square A. इस वाले इस सूत्र को हमें प्रूव करने के लिए किसका प्रयोग करना होगा, कॉस टू ए बराबर होता है हमारा two cos square A minus one, इस सूत्र का प्रयोग करना है तो आपका ये जो फॉर्मूला है वो आपका निकल के आ जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरे फॉर्मूले की ओर। चलिए जो हमारा जो आज का तीसरा फॉर्मूला है वो है two tan inverse x equal tan inverse bracket में two x upon one minus tan one minus x square. ये हमारा जो तीसरा फॉर्मूला है ये है। तो चलिए इस फॉर्मूले को हम सिद्ध करने के लिए सबसे पहले करेंगे माना कि, माना कि, माना कि टेन इनवर्स एक्स इक्वल क्या माना ए। तो यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे, क्या करेंगे टेन इनवर्स को आर एच एस में भेज देंगे, तो हो जाएगा हमारा x बराबर हो जाएगा टेन ए, टेन हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, हमने टेन टू ए का फॉर्मूला पढ़ा है कि टेन टू ए का फॉर्मूला होता है हमारा टू टेन, टेन टू ए का फॉर्मूला होता है हमारा two tan A upon one minus tan square A. तो हम इस फॉर्मूले का प्रयोग करते हुए इसको सिद्ध करेंगे। तो हम लिखेंगे we know that, we know that, हम जानते हैं कि क्या वो जानते हैं टेन टू ए इक्वल होता है two tan A upon one minus tan square A. ये हमारा फॉर्मूला होता है टू टेन टू ए बराबर two tan A upon one minus tan square A, जो कि हमने इलेवेंथ क्लास में भरपूर यूज किया है इसका। तो अब हम क्या करेंगे, जिसमें इस, इस सूत्र में हमें जो जो वैल्यू पता है हम इसको पुट कर देंगे। तो टेन टेन तो ऐसे ही लिखे रह देंगे, टू ए की वैल्यू हमें पता है, ए की वैल्यू हमने मानी थी टेन इनवर्स एक्स, तो हो जाएगा टू टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा यहाँ से, और इक्वल टू यहाँ लिखा है टू रहने दीजिए, into tan A, tan A की वैल्यू हमने निकाली है x upon one minus tan square, tan square यानी यहाँ टेन स्क्वायर है, यहाँ पर टेन ए की वैल्यू हम निकाल चुके हैं एक्स, तो टेन स्क्वायर ए की जगह क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, तो हो जाएगा हमारा वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे, हमें इसको इस जैसा बनाने के लिए यहाँ से जो हमारा एल एच एस में जो हमारा टेन है इसको हम क्या कर देंगे आर एच एस में भेज देंगे, तो हो जाएगा हमारा टू टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा हमारा बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स ब्रैकेट में टू एक्स Two x upon one minus x square. तो यहाँ आप लोग देख रहे होंगे जो हमारा तीसरा फॉर्मूला है, जो हमारा टू ए एंगल फॉर्मूले में जो हम कन्वर्जन पढ़ रहे हैं, उसका जो हमारा तीसरा फॉर्मूला है वो भी यहाँ पर निकल के आ चुका है। क्या है हमारा टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है टेन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one minus x square. तो यही हमारे जो तीन फार्मूले थे वो थे टू ए एंगल फार्मूले कन्वर्जन से, जिनका बहुत यूज होने वाला है, इसलिए आपको याद करना है और इसकी प्रूविंग भी सीखनी है। तो यहाँ पर हमने तीनों ही फार्मूले की जो प्रूविंग है आपको दिखा दी है। अब हम बढ़ते हैं अपने स्पेशल फार्मूले, जो दो स्पेशल फार्मूले हमारे दो हैं, तो उसकी ओर बढ़ते हैं और उनकी भी प्रूविंग देखते हैं। चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं हम अपने स्पेशल फार्मूले की ओर। तो हमारे जो स्पेशल फार्मूले हैं वो दो होते हैं, इनको हम प्रूविंग करेंगे। तो हम करेंगे proving of, proving of special formulae, special formulae, proving of special formulae होने वाली है अब। तो पहला हमारा जो स्पेशल फार्मूला है वो है, वो है two tan inverse, two tan inverse x equal होता है हमारा साइन इनवर्स ब्रैकेट में, साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one plus one plus x square. ये हमारा जो पहला स्पेशल फार्मूला है वो है हमारा two tan inverse x equal होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one plus x square. तो ये हमारा है पहला स्पेशल फार्मूला जिसकी हम, जिसको हम सिद्ध करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम करेंगे, हम सबसे पहले मान लेंगे, माना कि सबसे पहले हम मान लेंगे कि टेन इनवर्स एक्स बराबर ए। तो लिखते हैं माना कि, माना कि टेन इनवर्स एक्स बराबर ए। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए टेन इनवर्स को आर एच एस में भेजेंगे। तो यहाँ पर हमारा एक्स निकल के आता है टेन, टेन ए। यहाँ पर हमने टेन ए निकाल लिया, टेन ए। अब हमने जो इलेवेंथ क्लास में इसका प्रयोग हमने किया, इसको हमने जो इलेवेंथ क्लास में इसका बहुत अच्छा प्रयोग, प्रयोग किया है, ये हमारा सूत्र होता है, हम इसको जानते हैं अच्छी तरह से, वी नो डैट, हम जानते हैं साइन टू ए बराबर होता है, साइन टू ए बराबर होता है two tan A upon one plus tan square A. इस इस सूत्र का हमने बहुत अच्छी तरीके से प्रयोग किया है इलेवेंथ क्लास में, और अभी भी हमने इसका साइन टू ए का दूसरा फॉर्मूला यूज किया था जो था two tan, two sine A into cos A, और इसका दूसरा फॉर्मूला होता है साइन टू ए बराबर होता है two tan A upon one plus tan square A. वो होता है साइन और कॉज के पदों में, ये होता है टेन के पदों, टेन ए के पदों में, ठीक। तो चलिए इस वाले फॉर्मूले को सिद्ध करने के लिए, यानी जो हमारा पहला स्पेशल फॉर्मूला है उसको सिद्ध करने के लिए हमें साइन टू ए के टेन ए टेन ए, टेन पद, टेन पदों वाला फॉर्मूले का यूज करना है। तो हमारा है क्या है, हमारा साइन टू ए बराबर होता है two tan A upon one plus tan square A. तो यहाँ से हमें जो जो वैल्यू पता है हम इसको पुट कर देंगे। तो यहाँ से हमारा निकल के आता है साइन टू, ये हमने क्या माना था टेन इनवर्स एक्स, तो tan inverse x equal to है इंटू टेन ए की वैल्यू हमने क्या निकाली x upon one plus tan A की वैल्यू हमें क्या पता है एक्स, तो टेन स्क्वायर ए की वैल्यू हो जाएगी एक्स स्क्वायर, तो हो जाएगा हमारा वन प्लस एक्स स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से हमें इस इसको हमें इस जैसा बनाने के लिए साइन को आर एच एस में ले जाना पड़ेगा। तो हमारा क्या हो जाएगा, इसको ले जाते हैं तो हो जाएगा हमारा two tan inverse x equal हो जाएगा साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one plus x square. तो यहाँ पर जो हमारा तीसरा फॉर्मूला है, जो हमारा स्पेशल फॉर्मूले में जो हमारा पहला स्पेशल फॉर्मूला है वो यहाँ से निकल कर आ गया। हमने इसमें कुछ नहीं किया, जैसा हमने पहले वाले वीडियो में, पहले वाले फॉर्मूले सिद्ध किया था वैसे ही इसको किया। केवल इसमें हमने क्या किया, sine two A, sine two A का जो टेन ए का पदों वाला सूत्र था उसको खोलकर इसमें जो जो वैल्यू हमने ज्ञात निकाली थी उनको इसमें पुट कर दिया और हमारा जो सूत्र है वो निकल कर आ गया। तो इसका जो दूसरा, जो इसका दूसरा स्पेशल फार्मूला है वो भी हम डराइव कर लेते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे फार्मूले की ओर। तो चलिए अब हम अपने दूसरे स्पेशल फार्मूले की बात कर लेते हैं। तो दूसरा हमारा स्पेशल फार्मूला है वो है two tan inverse x equal होता है हमारा कॉज इनवर्स ब्रैकेट में one minus x square upon one plus x square. ये हमारा जो दूसरा स्पेशल फार्मूला है वो है, इसको हम सिद्ध करेंगे। तो सबसे पहले हम करेंगे, सबसे पहले मान लेंगे, माना कि क्या मान लेंगे, माना कि tan inverse x equal A. यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे, तो x की वैल्यू निकालने के लिए टेन इनवर्स को आर एच एस में भेज देंगे तो हो जाएगा हमारा x बराबर टेन ए। यहाँ हमने x की वैल्यू निकाल ली और टेन इनवर्स एक्स बराबर ए तो है ही, ठीक। तो चलिए अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम जो, इसमें हम जो इस, इस सूत्र को सिद्ध करने के लिए जो हम इलेवेंथ क्लास का सूत्र प्रयोग करने वाले हैं वो है हमारा कॉस टू ए का। जैसा कि मैंने बताया था आपको कि कॉस टू ए के हमारे चार प्रकार के फॉर्मूले होते हैं। एक होता है कॉज ए तथा साइन ए के पदों में, एक, एक होता है केवल कॉज ए के पद में, एक होता है केवल साइन ए के पद में और एक होता है टेन ए के पदों में। तो इस सूत्र को हम प्रयोग, इस सूत्र को सिद्ध करने के लिए हम क्या करेंगे, कॉस टू ए बराबर हम टेन ए वाले पदों वाले सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो क्योंकि हमें यहाँ पर टेन पता है इसलिए हम यहाँ से टेन ए पद, टेन ए वाले पदों का, पदों वाले सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो हमारा जो सूत्र होता है वो होता है कॉस टू ए बराबर होता है one minus tan square A upon one plus tan square A. तो यहाँ से हम जानते हैं क्या करते हैं, हम जानते हैं we know that हम जानते हैं कि कॉस टू ए बराबर होता है one minus tan square A upon one plus tan square A. ये हमारा टेन ए, टेन के पदों में जो हमारा सूत्र होता है वो है। अब इसमें हमें जो जो वैल्यू हमने ज्ञात की है सब रख देंगे, तो रखते हैं। तो हमारा यहाँ कॉज ए, कॉज लिखा है, लिखे रहने टू ए हमने क्या माना था टेन इनवर्स एक्स, तो रख दिया tan inverse x equal one है वन लिख दिया, माइनस है माइनस लिख दिया। अब यहाँ से हमें जो टेन ए की वैल्यू पता है वो है एक्स, तो यहाँ पर हम टेन स्क्वायर ए की वैल्यू रख देंगे एक्स स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा हमारे x square one minus x square हो गया, अपॉन वन है तो वन लिख देंगे, प्लस है प्लस भी लिख दिया। अब यहाँ पर जो टेन ए की वैल्यू है एक्स, तो हम यहाँ लिख देंगे एक्स स्क्वायर क्योंकि यहाँ पर है एक्स स्क्वायर। तो हमारा यहाँ पर निकल कर आ गया कॉज ब्रैकेट में टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है one minus x square upon one plus x square. अब हम क्या करेंगे, इसको इस जैसा बनाने के लिए कॉज को आर एच एस में भेज देंगे। तो भेजते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा two tan inverse x equal हो जाएगा कॉज इनवर्स ब्रैकेट में हो जाएगा one minus x square upon one plus x square. ये हमारा जो फॉर्मूला है वो यहाँ से निकल कर आ गया। टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है कॉज इनवर्स ब्रैकेट में one minus x square upon one plus x square. तो ये जो हमारे जो हमारे स्पेशल फॉर्मूले, दोनों स्पेशल फॉर्मूले थे, ये दोनों ही हमने प्रूव कर लिए, यानी कि सिद्ध कर लिए। अब हम इसमें एक विशेष बात को आपको बताने वाले हैं कि जो हमारे, आपने एक बार नोटिस की होगी, जो हमारे टू टेन इनवर्स एक्स बराबर मतलब टू टेन इनवर्स के, टू टेन इनवर्स एक्स के हमारे तीन प्रकार के फॉर्मूले हो गए। एक तो ये है और दो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ आपको। हमारे एक ये है टू टेन इनवर्स एक्स बराबर और एक है हमारा टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one plus x square. और एक और हमने जो टू ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जन में पढ़ा था वो था हमारा टू टेन इनवर्स एक्स बराबर था टेन इनवर्स ब्रैकेट में two x upon one minus x square. यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे जो हमारे tan two tan inverse x के जो तीन प्रकार के फॉर्मूले हो गए, एक हो गया कॉज इनवर्स एक्स के पद, कॉज इनवर्स के पदों में, एक हो गया साइन इनवर्स के पदों में, एक हो गया टेन इनवर्स के पदों में। तो आपको ऐसे ही इसको याद करना पड़ेगा कि टू टेन इनवर्स एक्स का कॉज, कॉज, कॉज इनवर्स के पदों में, टू टेन इनवर्स एक्स का साइन इनवर्स के पदों में, two tan, two tan inverse x का टेन इनवर्स के पदों में। तो आपको ऐसा ही याद करना होगा, थोड़ी आपको प्रॉब्लम होगी लेकिन करना पड़ेगा आपको याद। तो मैंने आपको बता दिए ये तीनों फॉर्मूले आपको पदों के हिसाब से याद करना है कि कॉज इनवर्स के पदों में क्या होगा, साइन इनवर्स के पदों में क्या होगा, टेन इनवर्स के पदों में क्या होगा। तो अपने आगे वाले फॉर्मूले की ओर बढ़ते हैं जो हमारे हैं थ्री थ्री ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जेंस, उनकी भी हम प्रूविंग देख लेते हैं आज की वीडियो में, फिर आगे देखेंगे क्या पढ़ेंगे। ठीक, तो चलिए अपने देखते हैं थ्री ए थ्री ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जन कन्वर्जन की ओर। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम थ्री ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जेंस कन्वर्जेंस की। तो थ्री ए एंगल फॉर्मूले कन्वर्जेंस, चलिए इनकी बात कर लेते हैं हम कि थ्री ए एंगल फार्मूले हमारे कौन कौन से होते हैं। तो पहला फार्मूला जो हमारा होता है थ्री ए थ्री एंगल फार्मूले में, जो हमारा पहला फार्मूला होता है वो हम देखते हैं क्या होता है हमारा पहला फार्मूला। तो चलिए जो हमारा पहला फार्मूला है वो है हमारा थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट में three x minus four x cube. ये हमारा जो पहला फॉर्मूला है थ्री एंगल फॉर्मूले कन्वर्जेंस का, जो हमारा पहला फॉर्मूला है वो है थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट में three x minus four x cube. तो इसको हम सिद्ध करेंगे। तो सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, मान लेंगे। क्या मानेंगे, माना कि माना कि साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है ए। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, साइन इनवर्स को आर एच एस में भेज देंगे, तो हमारा हो जाएगा एक्स बराबर आ जाएगा साइन ए। तो यहाँ पर हमारा एक्स बराबर आ गया साइन ए। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हमने जो इलेवेंथ क्लास में फॉर्मूला पढ़ा है साइन थ्री ए का, उसका प्रयोग करेंगे। तो हमने क्या पढ़ा था साइन थ्री ए का फॉर्मूला, साइन थ्री ए का फॉर्मूला हमने पढ़ा था three sine A minus four sine cube A. तो इस फॉर्मूले का हम प्रयोग करेंगे। तो चलिए करते हैं। तो हम लिखेंगे we know that, we know that, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, साइन थ्री ए का फॉर्मूला जानते हैं। साइन थ्री ए बराबर होता है three sine A minus four sine cube A. ये हमारा जो होता है फॉर्मूला होता है साइन थ्री ए का। तो अब हम इस फॉर्मूले में जो जो हमें वैल्यू पता है हम उसको पुट कर देंगे। तो लिखते हैं हम साइन थ्री ए को हमने क्या माना था, साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ लिख देंगे साइन इनवर्स एक्स और इक्वल लगाए तो इक्वल लगा देंगे, थ्री लिखा है तो थ्री लिख देंगे। साइन ए की वैल्यू हमने निकाली एक्स, तो यहाँ पर हमने एक्स लिख दिया, माइनस फोर, तो यहाँ पर फोर है तो यहाँ भी हम फोर लिख देंगे, साइन क्यू ए, तो यहाँ पर हम साइन ए की वैल्यू जानते हैं क्या है एक्स, तो साइन क्यू ए की वैल्यू क्या हो जाती है हमारी एक्स क्यू, तो यहाँ हो जाएगा फोर एक्स क्यू।
अब हमारा क्या है, ऐसा फॉर्मूला निकाला है, केवल एक, एक चीज़ की प्रॉब्लम है कि इस साइन को हमें वहाँ ले जाना, तो हम जानते हैं कि इस साइन को उस साइड ले जाएंगे तो हमारा साइन इनवर्स में चेंज हो जाएगा, बस तो हमें वही चाहिए ना। तो हम लिख देंगे इसको थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा हमारा साइन इनवर्स ब्रैकेट में three x minus four x cube. यहाँ पर हमारा जो थ्री एंगल फार्मूला कन्वर्जेंस का जो हमारा पहला फार्मूला था वो निकल कर आ चुका है। क्या आ चुका है, थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर है हमारा साइन इनवर्स ब्रैकेट में three x minus four x cube. तो हमारा जो पहला फार्मूला है वो निकल कर आ गया है। इसमें मैं आपको फिर से एक बार बता दूं तो हमने क्या किया, हमने सबसे पहले क्या किया, माना कि साइन इनवर्स एक्स बराबर ए, फिर हमने एक्स का मान निकाला तो साइन इनवर्स को आर एच एस में भेज दिया तो हमारा आ गया साइन ए, एक्स बराबर आ गया साइन ए। फिर हमने जो इलेवेंथ क्लास में जो सूत्र पढ़ा है साइन थ्री ए बराबर three sine A minus four sine cube A का प्रयोग कर दिया। तो अब यहाँ से जो जो हमें वैल्यू पता थी हमने उसको पुट कर दिया और यहाँ से हमारा जो निकल के आया है साइन ब्रैकेट में थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर three x minus four x cube. तो अब हमें क्या करना था, चूंकि हमें चाहिए three sine inverse x L H S में, तो हमारे पास तो क्या है साइन, साइन ब्रैकेट में थ्री साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ से हमें क्या है थ्री साइन इनवर्स एक्स केवल अकेला लाने के लिए हम साइन का कार्य कर देंगे, आर एच एस में भेज देंगे, तो हमारा यहाँ से हो जाएगा क्या निकल कर आएगा थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर आ जाएगा साइन इनवर्स ब्रैकेट में three x minus four x cube. बस यही हमें चाहिए था और हमारा यहाँ पर जो फार्मूला है वो सिद्ध हो गया बहुत आसानी से। तो चलिए इसके दूसरे फार्मूले को ओर बढ़ते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं हम इसके दूसरे फार्मूले की ओर। तो दूसरा फार्मूला इसका हमारा है, दूसरा फार्मूला है हमारा three cos inverse x equal होता है कॉज इनवर्स ब्रैकेट में होता है हमारा four x cube minus three x.